Sirshree द्वारा नया संदेश, new wisdom series for true progress in life.
सभी ने आंखें खोली है। मैं कौन हूँ का जवाब आपका नाम नहीं है। मैं कहाँ रहता हूँ उसका जवाब आपकी एड्रेस नहीं है। अंतराल को महसूस करें कि अभी हमने कोई भी रोल शुरू किया नहीं है। हर किरदार के बाहर कैसा महसूस हो रहा है। पहचान नहीं है तो तुरंत हम कुछ शुरू कर देते हैं, क्योंकि ऐसे ही बैठे रहना अजीब सा लगेगा। कुछ मानकर चलेंगे तो जाना पहचाना लगेगा। हाँ, इसकी आदत है तो तुरंत मन पकड़ लेता है जो भी दृश्य भरता है। दृश्य भरते हैं जैसे ही आंख खुलती है और इच्छा जगती है कि ये करें, ये न करें, ये खाएं, ये न खाएं, समय क्या हुआ है, ये समय तो ये करने का है, ये समय तो इस कार्य का है, ये तो ब्रेकफास्ट का समय है, ये लंच का टाइम है, और आज तो ये वार है, ये नहीं खा सकते। इच्छाएं भर गई तो उसमें आप कौन, बात छुट गई। छुट गई तो कोई दिक्कत नहीं, मगर याद वापस कब आई? वापस याद कब आई? और वापस याद आया उसका क्या आपने आयोजन किया था, क्या रिमाइंडर आपने सेट किया था? सबसे बेस्ट रिमाइंडर जिस पर आपने बहुत काम किया और आपने पा लिया कि ये सबसे बेस्ट रिमाइंडर मेरे लिए है जो मुझे याद दिलाते रहेगा। आपने सब तरह के शब्द यूज़ करके देखे और आपको पक्का हुआ कि ये ये कहने के साथ मुझे याद आता है और ये ये कहना उसकी हैबिट डाली है। कोई मंत्र मिला है, उसको कई बार दोहराया है, अब याद आता है। अभी मंत्र का अर्थ भी मालूम पड़ गया है। गुरु ने मंत्र दिया, तेरा जीवन मुक्त है, तेरा जीवन मुक्त है, यानी अंदर बाहर के बाहर है। कुछ लोगों के लिए हुआ है काम, ये पता है आपको? संत तुकाराम के साथ गुरुजी ने आके मंत्र दे दिया, बता दिया, राम कृष्ण हरि। अब राम का अर्थ मालूम होगा, कृष्ण का अर्थ मालूम होगा, हरि का अर्थ मालूम होगा, तो ही वो काम का है। इसलिए कहा ना, तैयार है जो उसके लिए वो मंत्र है, वो उसको दोहरा के थकेगा नहीं, और जो दोहरा रहा है वही जी रहा है, तो उसका अर्थ समझना कृपा है। <laughs> वरना अर्थ नहीं मालूम है, लोग दोहरा रहे, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि। मगर ये दोहरा कर क्या होना चाहिए था अंदर, अंदर क्या होना चाहिए था? अंदर आप कहानी से बाहर आ जाते तो अर्थ पता चलना, उसकी समझ मिलना अति आवश्यक है। क्यों मंत्र दिया जाता है? मंत्र है सार। कोई बात आपने समझी है, उसका सार, उसका एक शब्द आपको दे दिया गया, और आप वो जब दोहराते हो तो आपको याद आती है अपनी अवस्था, जिसको आपने पहचाना है, जिसको आपने परखा है, जिसके पारखी हो आप, वो अवस्था तैयार कर देगा।
जीवन में शुरू से ही कुछ लगता था कुछ अधूरा है, तलाश है किसी चीज़ की। मैं यहाँ तक पहुँचा, ये पता नहीं, ये कहते हैं 7 जन्मों में अगर मोक्ष मिलता है, शायद ये 7वां जन्म है। और सिर्फ एक चीज़ समझ में आई कि बहुत कुछ पढ़ा था, बहुत कुछ सुना था, चीज़ें क्लियर नहीं हो रही थी, सवालों के जवाब नहीं मिल रहे थे, कहीं ना कहीं कुछ छूट रहा था। इस शिविर के बाद में सारी चीज़ें क्लियर हो गई, सब कुछ समझ में आ रहा है कि चीज़ है क्या, कहाँ क्या मिस हो रहा था, क्या छूट रहा था। सब प्रकृति चल रही है, सिस्टम सब, ईश्वर सबको चला रहा है, सब वही है, लेकिन हम उसको समझ नहीं पाते, वो हमें दिखता नहीं है। इसका आभास हुआ और इतना परम आनंद की अनुभूति हो रही है और सारी चीजें मिट गई, सारे पर्दे हट गए, सब, सब विलीन हो गया, सब कुछ क्लियर हो गया।
यस,
जीवन में मतलब एकदम सारी चीजें क्लियर हो गई, कुछ नहीं बचा, कुछ नहीं छुपा। और मेरे जीवन का उद्देश्य है कि मुझे जो मिला है, मैं जब तक ये जीवन है जितना मुझसे हो सकेगा और जितने लोगों को ये ज्ञान मिल पाए, जितने लोगों को ये ज्ञान मिल पाए, इसके लिए पूरा जीवन कुर्बान है और सबको मिले, पूरा विश्व में ये फैले, क्योंकि अगर ये ज्ञान सबको मिल गया तो जिस दुनिया की सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी, अलग जीवन होगा, अलग लोग होंगे। धन्यवाद सर श्री, धन्यवाद।
यस, बहुत अच्छा है, हाँ बेटा, यस।
मैं प्रणाम, कोटि कोटि प्रणाम।
रजिस्ट्रेशन और अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। happy thoughts tejgyan और Sirshree Tejgyan चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।